तो कैसे हैं आप फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ। बैक टू बैक लाइव आने के बाद आज मैंने एक्चुअली एक हेयर कट किया हुआ है जो ऑलरेडी पहले मेरे पास था, तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखाया जाए। क्यों? बिकॉज एकदम लंबे बालों से ट्रांसफॉर्म करके शॉर्ट हेयर कट। चलिए शुरू करते हैं आज का नया वीडियो।
सेक्शनिंग आप लोगों को ऑलरेडी पता है। फोर सेक्शन, बेसिक फोर सेक्शन निकालेंगे हम, सेंटर पार्टीशन, उसके बाद निकाल लेंगे ईयर टू ईयर। ये हेयर कट स्पेशली मैं सबको दिखाने वाला हूँ कि जब भी ऐसा लगे आपको कि आप पे शॉर्ट हेयर कट जचेगा या नहीं, सो मतलब ये उनके लिए है जो डरते हैं अपने लंबे बालों को छोटा कराने के लिए, तो आप करवा सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेंशन नहीं लेने का। अगर जब भी बाल कटवाने हैं तो सबसे पहले मैं इन क्लाइंट्स के सेक्शनिंग कर लूँगा जो कि है हाफ ऑफ द ईयर। उसके बाद आई थिंक लाइट का कुछ इशू है उसकी वजह से। चलो स्टार्ट करते हैं हेयर कट। मैं थोड़ा सा जूम इन कर लूँ ताकि आप लोगों को हेयर कट अच्छे से दिखाई दे। मैंने बॉक्स का एरिया लिया है यहाँ पे, इसको आपको शॉर्ट कट करना है, जैसे हम ब्लंट में काटते हैं, पहले एक स्ट्रेट लाइन पैरामीटर लाइन बना लेंगे। मैंने शॉर्ट का काट दिया है। आज का जो हेयर कट है आप देखिएगा ध्यान से, मैं कौन सा कट करने वाला हूँ, मज़ा आने वाला है इस हेयर कट में। हाँ, एकदम लॉन्ग से शॉर्ट में जाना बहुत अच्छा, बहुत डिफरेंट होने वाला है। सबसे पहले हम बना रहे हैं पैरामीटर, पहले एक गाइडलाइन बना ली हमने, उसके बाद मैं नेक्स्ट सेक्शन ले लूँगा जो कि है आधे इंच का section, same straight horizontal section. अब जैसे ही ये सेक्शन लिया, मैंने बॉक्स का एरिया लिया, आप ध्यान से देखिएगा हम क्या करने वाले हैं अभी। जैसे ही बॉक्स का एरिया लिया उसको मैंने काट दिया है 90 पे। 90 डिग्री पे काटना बहुत ज़रूरी है, जस्ट सी इट, ओके, देखते रहिए। 90 डिग्री पे कट किया, देन अगेन मैंने बाल लिए साइड वाले, उसको भी 90 डिग्री पे काट दिया। जो वेट है बालों में से वो निकाल दिया, और जो साइड में एक्स्ट्रा हेयर्स आपको लग रहे हैं उसमें आप उनको एक्स्ट्रा कट कर सकते हो ताकि वो अनइवन ना लगे, नहीं तो वो ख़राब दिखते हैं। एक नीट एंड क्लीन कट जब भी आपको देना होता है तो वो ध्यान रखना होता है कि वो कभी भी एक तो छोटे बड़े नहीं होने चाहिए और अनइवन नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे मैं स्किन के साथ टच करके सीजर को एक स्ट्रेट लाइन क्रिएट कर लूँगा।
क्रिएट करने के बाद अदर साइड जो भी बाल बड़े हैं उनको कट कर लूँगा मैं। इस साइड भी बाल बड़े लग रहे हैं, मैं सीज़र की हेल्प से और अपनी फिंगर की हेल्प से एक स्ट्रेट पैरामीटर लाइन दोबारा क्रिएट कर लूँगा। फिर स्टेप बाय स्टेप आप जो है सेक्शनिंग लेते जाइए और हेयर कट करते जाइए, जैसे मैंने बताया आप लोगों को बहुत सारी वीडियो में। बट जिनको नहीं पता है वो इस वीडियो में देख सकते हैं कि हम किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप ये हेयर कट शॉर्ट करने वाले हैं। एकदम लंबे बाल हैं, मैंने छोटे नहीं किए हैं आप लोगों को दिखाने के लिए कि इतने लंबे बाल भी आप कट कर सकते हो, डरने वाली बात नहीं है। जस्ट 90 डिग्री पे कट कर रहा हूँ मैं, बालों को पकड़ा और वर्टिकली सेक्शन लिया 90 डिग्री पे एंड कट किया। इसको बोलते हैं हेड शेप फॉलो करना, step by step, just watch it. एकदम इजी है ना, बट ऐसा वो टेंशन रहता है कि इतने सारे बाल हम कैसे काट लेंगे, तो वो डरना नहीं है। क्लाइंट आपके पास बाल कटवाने ही आया है, अगर आप बाल नहीं काटोगे तो वो परफेक्ट शेप नहीं आएगा, और अगर परफेक्ट शेप नहीं आएगा तो आपका हेयर कट अच्छा नहीं होगा। तो उसके लिए प्लीज़, मैं थोड़ा सा कैमरा सेट कर रहा था ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे। सेक्शन बाय सेक्शन मैंने अगला सेक्शन लिया है, अभी मैंने अगला सेक्शन लिया है उसी तरीके से आधे इंच का सेक्शन। जब भी आप छोटे बाल कट करेंगे सेक्शन एकदम पतले पतले लेने हैं और ज़्यादा लेने हैं, ये ध्यान रखना हमेशा। यहाँ पे फिर उसी तरीके से, उसी तरीके से मुझे सारे बाल कट कर लेने हैं 90 डिग्री पे। जितने भी बाल बड़े हैं उनको काट लेना है। हेड शेप फॉलो कर रहा हूँ मैं एकदम इजी तरीके से। आप देखिए कितने अच्छे से मैंने सारे बालों को कट कर लिया। जहाँ पे आपको लग रहा है वेट है आप उनको फिर से काट सकते हैं, आप उनको फिर से काट सकते हैं। और साथ ही साथ साइड के हेयर भी चेक करते रहें। अभी आ गया मेरा टॉप क्राउन का पोर्शन। अब देखिएगा ध्यान से मैं इनको कितना छोटा कर रहा हूँ। इस पा-, पार्ट को 90 पे नहीं काट के थोड़ा सा हम ड्रॉप कर सकते हैं फिंगर, ऊपर वाले बाल बड़े रख लेंगे। क्यों? बिकॉज ये जो क्राउन पोर्शन है ये ज़्यादातर खड़ा हो जाता है, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। साइड में भी उसी तरीके से बड़े बालों को कट किया। Other side also. This is called short hair cut और बॉय हेयर कट आप बोल सकते हो। काफ़ी देर बाद हमने, आई मीन ये क्लाइंट ने हाँ, 2 साल के करीब बाल बढ़ाए और अभी कटवा लिए हैं। तो it's a good thing actually. अगर आप बाल कटवाते रहते हो, एक्सपेरिमेंट करते रहते हो अपने बालों के साथ, इट्स अ गुड थिंग। आप देखिए आप कैसे दिखते हो, डिफरेंट क्या कर सकते हो, ज़रूरी है।
डरना नहीं चाहिए, बाल ही हैं, ग्रो हो जाएंगे। लंबे बाल करके भी क्या करेंगे, राइट? बट कुछ लोगों का वो मन में होता है कि मुझे बाल लंबे करने हैं तो कैसे कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, लंबे बाल ईजिली हो जाते हैं, बस उसको मेंटेन करना आना चाहिए। लंबे बाल करना कोई बड़ी मुश्किल बात नहीं है। जैसे ही साइड के बाल मैंने स्ट्रेट कट किए, जैसे वीडियो में दिखाया, अभी ऊपर वाला सेक्शन लेने के बाद मैं इसको 90 डिग्री पे कट कर लूँगा, जैसे मैंने पहले काटे थे पीछे की तरफ। छोटे बाल गाइडलाइन, ऊपर वाले बाल कट कर दिए। अभी कान के ऊपर वाले बाल कट कर दिए। एंड इसके बाद जस्ट ये कितना अच्छा ऑलरेडी बालों में जो वेव है वो आना शुरू हो गया, बट यहाँ पे कुछ बाल बड़े लग रहे हैं तो मैं इनको स्ट्रेट लाइन दे दूंगा ईयर के हाफ में, ईयर के एकदम कान के आधे में ये बाल कट कर देने हैं। अगर आपसे इस तरीके से नहीं काटा जा रहा तो आप हाथ में पकड़ लीजिए बालों को और कट कर दीजिए। एक स्ट्रेट लाइन क्रिएट कर दिया है मैंने यहाँ पे, ध्यान से देखिएगा। उसी तरीके से यहाँ पे जो भी बाल बड़े लग रहे हैं उसको शेप दे दूंगा। कान के पीछे वाले बाल थोड़े से बाल बड़े हैं, मैं पकड़ूंगा। कोई भी बाल छूटना नहीं चाहिए, अगर रह जाते हैं तो फिर एक परफेक्ट हेयर कट का लुक नहीं आ पाएगा। अभी रह गया मेरा टॉप का पार्ट, जो कि सेंटर पार्टीशन से राइट साइड के बाल हैं वो रह गए हैं, उनको काटेंगे। इनको भी 90 डिग्री पे ही कट करना है। मैं बाल 90 डिग्री पे ही काट रहा हूँ। बाल ज़्यादा लंबे नहीं रखने हैं, बड़े नहीं रखने हैं, मुझे शेप देना है। आगे वाले बाल कॉम किया, सेक्शन बाय सेक्शन कट कर दिया। जैसे ये हो जाता है आप एक साइड में कॉम कर सकते हैं। अभी अदर साइड उसी तरीके से मैं बालों को पार्टीशन कर लूँगा। एंड ऑफ द आईब्रो जो सेक्शन है वो निकाल लेंगे हम और एक स्ट्रेट लाइन क्रिएट कर देंगे जो कि कान के आधे में रहती है। क्योंकि मैं थोड़ा सा उठा के काट रहा हूँ तो वो एग्जैक्ट लाइन नहीं आती है, इसलिए मुझे नीचे रख, रख के बालों को काटना ही पड़ेगा स्किन के ऊपर। फिर 90 डिग्री स्टार्ट करेंगे, उसी तरीके से 90 डिग्री काट रहे हैं जैसे हमने पहले काटे। ऊपर वाला सेक्शन ले लिया, मिड ऑफ द आईब्रो वाला सेकंड सेक्शन, देन 90 डिग्री पे काटा। ये हेयर कट जो है एक्चुअल में हम क्यों करके दिखा रहे हैं, मेरे पास ऑलरेडी काफ़ी वीडियो हैं बट इतने शॉर्ट हेयर कट नहीं किए कभी भी इतने लंबे बालों पे, मतलब हेयर कट किए बट वीडियो नहीं डाला मैंने, तो मुझे लगा कि ये वीडियो डालना चाहिए, काफ़ी देर से पड़ा हुआ था, तो आई थिंक why not मैं आपको दिखाऊं कि कैसे आप डिफरेंट कर सकते हैं।
उसी तरीके से फ्रंट के हेयर्स अब देख रहे हैं, ऊपर वाले बाल मैं एकदम 90 पे ना काट के थोड़ा सा बड़ा रख रहा हूँ। ऊपर वाले पोर्शन को जैसे ही ये हेयर कट हो जाता है, अभी मैं बॉक्स का एरिया लूँगा, उसको मर्ज कर दूंगा दोनों साइड्स को। मर्ज करना बहुत ज़रूरी है, बालों को मर्ज करना बहुत ज़रूरी है बॉक्स एरिया को। दोनों साइड के बाल मैंने मर्ज कर दिए। ये है फाइनल हेयर कट हमारा। देखिए बिफोर एंड आफ्टर एकदम लंबे बाल थे और उसको हमने ड्रायर करने के बाद एकदम शॉर्ट हेयर कट में ले गए। कैसा लगा आपको ये हेयर कट? ये क्लाइंट का पूरा लुक चेंज हो गया है। आप इसको रीचेक कर सकते हैं, बालों को देख सकते हैं कि कहीं पे बाल कुछ बड़े तो नहीं रह गए हैं, और अगर रह गए हैं तो उनको काट लीजिए इस तरीके से। मुझे कहीं पे लग रहा है तो मैं काट रहा हूँ। और जो अनवांटेड बाल हैं नीचे, हेयर के नीचे होते हैं जो कॉलर के पास, तो उसको आप कट कर दीजिए with the help of clipper. Just watch it. How's the hair cut? मज़ा आया? अगर आपको ये हेयर कट पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। क्लाइंट को बहुत पसंद आया बिकॉज क्लाइंट काफ़ी देर बाद अपने लंबे बालों से छुटकारा पा पाई हैं। उनको लंबे बाल पसंद नहीं थे तो इसलिए उन्होंने छोटे करवा दिए। देखिए ये हेयर कट को एटलीस्ट मैनेज करने में एक हफ्ते से दस दिन जाएगा। बाल गीले करके उनको बताइए कि आप सेट कर सकती हैं एवरीडे। अब जैसे सोचेंगी वैसे ये हेयर कट शेप ले लेगा, बट एटलीस्ट एक वीक लगता है जब भी ऐसा हेयर कट करते हो, क्योंकि उसको शेप नहीं दिया अभी तक हमने। हमने हेयर कट किया है, वो अपनी उंगलियों से एवरीडे जब कॉम करेंगी तो वो एग्जैक्ट शेप आ जाएगा। ओके, तो डरने की जरूरत नहीं है। ये हमारा INSTAGRAM PAGE है, आप जाके फॉलो कर सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन हो यहाँ पे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। मेरे साथ बने रहे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you so much.